अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे आप कर सकते हैं एक vashikaran. जी हाँ, वो भी अमलियात के द्वारा। अमलियात का vashikaran कैसा होता है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और लास्ट में आपको पता चलेगा कि ये vashikaran बहुत ही आसान है, जिसके द्वारा आप किसी भी महिला को, किसी भी औरत को अपने वश में कर पाएंगे। जी हाँ, तो इसके लिए आपको चाहिए होगा सिर्फ एक काला धागा। काले धागे का इस्तेमाल करके आप उस महिला को अपने वश में कर सकते हैं। आइए देखते हैं हमारा ये वीडियो, आप इसे ध्यान से देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। तो आइए मैं आपको आज बताती हूँ कि कैसे आप आसानी से किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। जी हाँ, एक काले धागे की मदद से। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको आपने काला धागा ले लेना है और उसके बाद आपने उसको अपने हाथ पर इस तरह से घुमाना है। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, इस तरह से आपने पांच बार घुमाना है और उसके बाद थोड़ा सा नीचे रखना है। इसको बांधने के लिए वो काम आता है। और इसके आगे का जो धागा है वो आपने ऐसे काट देना है, इसको अलग कर लेना है और इसके बाद आप इसका उपाय जो है वो कर सकते हैं। अब इस धागे को आपने पूरी तरह से ऐसे इस्तेमाल करने के लिए वापस से खोल लेना है। तो इसे आपने ऐसे खोल लिया, उसके बाद आप इसे अपने सामने रख दीजिए। अब आपको इसके इस तरह से इसको करना है कि इसके जो दो सिरे हैं उन दो सिरों को आपको ऐसे खोलकर और उसके बाद फिर इन्हें ऐसे मिला देना है। जी हाँ, तो जब ये मिल जाएंगे उसके बाद आपको इसमें एक गांठ मार देनी है। जी हाँ, और उसके बाद गांठ मारनी है आपको अच्छे से, एक ही गांठ मारनी है, बार बार इसको बांधना नहीं है जोर से, एक गांठ मार देनी है। और उसके बाद आपने इसे, जो भी पुरुष हैं, जो भी आदमी लोग हैं जो इसको करना चाहते हैं, जो भी मेरे भाई लोग हैं जो इसको कर रहे हैं, उन्हें एक बात का ध्यान रखना है कि इस धागे को उन्हें अपनी नब्ज पे बांध कर रात के समय, जी हाँ, रात के समय ऐसे बांध के और फिर उसके बाद रात को सो जाना है। सोते समय आपको ये करना है, इसलिए ध्यान रखें कि उसके बाद ये धागा जो है वो गीला नहीं होना चाहिए। तो आपको इसे अपने बाएं हाथ में इस तरह से बांध लेना है और फिर उसके बाद सो जाना है। अगर इसे कोई महिला कर रही है, कोई भी लड़की, अगर कोई भी खवातीन अगर इसे करना चाहती हैं, तो उन्हें क्या करना होगा कि उन्हें अपने सीधे हाथ में इसे बांधना होगा। जी हाँ, आपको ये धागा जो है वो सीधे हाथ में बांधना है और इस तरह से आप देखेंगे कि ये उपाय आपके लिए काम करने लगेगा। तो आपने इसने इस धागे को अपने सीधे हाथ में बांधना है, उसके बाद आपको सो जाना है। अगली सुबह जब आप उठेंगे तो उसके बाद आपको धागा अपने हाथ में से निकाल लेना है। अगर आपके घर के आसपास में कबूतर हों, कबूतर अगर आपको दिखते हों सुबह सुबह, तो आपको कबूतर को देखते हुए क्या करना है कि अगर आपको जोड़ी में कबूतर दिखाई देते हैं तो आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको इस धागे का बिल्कुल बीच का हिस्सा लेना है, यानी कि बीच में से इसको ऐसे देखना है, बीच का हिस्सा जो आएगा आपको कबूतरों को देखते हुए बस यहाँ पर इसको ऐसे घुमा देना है और कबूतर को देखते हुए आपको अपनी अब आपकी जो, जो भी मोहब्बत है आपको उसे याद करना है एक बार फिर से, और उसके बाद आपको इसे बीच में से इस तरह से बांध देना है। जी देख सकते हैं आप कैसे मैंने इसको बीच में से बांध दिया है, तो आप भी इसे बीच में से बांध दीजिएगा। और इसके बाद आपको इस धागे को अपने पास में रख लेना है। जी हाँ, किसी ऐसी जगह पर संभाल के रखना है आपको इसे कि कोई भी, किसी को भी पता ना चले कि आपके पास ये धागा है। इस धागे को आप अपने पास रख लीजिए संभाल कर, इससे इंशाअल्लाह आपकी मोहब्बत आपके पास जरूर आ जाएगी। आपकी मोहब्बत आपको या तो कॉल करेगी या फिर आपके पास वो खुद दौड़े चले आएंगी और इस तरह से आपकी जो प्रॉब्लम है इंशाअल्लाह आपकी मोहब्बत आपके पास फिर से आ जाएगी। आपके जीवन में, आपकी ज़िंदगी में उनके आने से नूर आ जाएगा। और आप इसको करके देखिए दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कारगर मैंने आपको अमल बताया है। ये अमल बहुत ही जल्दी असर करता है। आपकी जो भी आपकी समस्या चल रही है, जो भी आपके मसले चल रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, वो सारे मसले हल हो जाएंगे। अगर तब भी आपके पास कोई शिकायत है, किसी तरह का कोई और मसला है, तो आप हमें कॉल लगाइए हमारे नंबर पर। हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा बहनों भाइयों, और आप उस पर कॉल करके, तो आप उस नंबर पर कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं। आपने हमारा वीडियो देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शब्बा खैर दोस्तों।